Welcome friends, Graduater vlogs में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करते हैं दोस्तों। अ, दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Adani Ports में इन्वेस्ट करें या नहीं, इसके बारे में आप चर्चा करेंगे। सो फ्रेंड्स, मार्केट में और वीडियो चैनल्स में अ, सब एक माहौल बन चुका है कि Adani में इन्वेस्ट करें या ना करें। सो फ्रेंड्स, बहुत लोग बहुत लोग ये कमेंट कर चुके हैं कि फ़िलहाल इस समय इन्वेस्ट करना अच्छा नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और बहुत लोग तरह तरह की बातें कर रहे हैं और किंतु पर लगाते हैं हम बिंदु, सो हम बिंदु को आगे लेकर चलते हैं। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं Adani Ports के रिलेटेड। फ्रेंड्स, बेसिकली कैसे होता है पोर्ट का बिजनेस अब आगे आने वाले समय में इंडिया को बहुत ही बहुत ज़्यादा से ज़्यादा इंडिया में इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करने के लिए एक पोर्ट की ज़रूरत थी, तो हाइपो पोर्ट अब, अब इंडिया का पोर्ट है जो Adani ने एक्वायर किया है। सो हम आसानी से बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं। सो बेसिकली कैसा है फ्रेंड्स, 2013 में इस बार फर्स्ट टाइम जो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो चुका है यहाँ से। करिए आपको यहाँ निवेश करना है। सो फिलहाल इस समय आप 20% ही निवेश करेंगे तो अच्छा रहेगा। सो then market जैसा जैसा मूव होगा आप वैसा वैसा अपना जो भी इन्वेस्टमेंट है आप बढ़ा सकते हैं। सो फ्रेंड्स, ऐसा नहीं कि आ, कहा जाता है कि जब भी आ, लोग डरे होते हैं तभी इन्वेस्टमेंट अच्छा होता है। सो अब लोग डरे हुए हैं तो इन्वेस्ट करना is the best momentum कह सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसा है कि Adani एंटरप्राइज, Adani Ports को, Adani एंटरप्राइज के तो बहुत लोग हैं कि 4000 पे भी बाय करने वाले लोग थे। सो जिन्होंने 4000 पर बाय किया था उनको तो काफ़ी अच्छा सा नुकसान हुआ होगा। सो फिलहाल इस समय आपको एक इन्वेस्टमेंट के लिए एक अच्छा सा एक मोमेंटम यहाँ बन सकता है। जिनको भी शॉर्ट टर्म के लिए करना चाहते हो तो शॉर्ट टर्म उसी में ही होगा, 20% में ही अमाउंट में ही होगा। सो फिलहाल आ, आप इस समय इसमें निवेश करेंगे तो एक बेस्ट मोमेंटम बन सकता है। और स्पेशली आपको एक और एक बात एक बात बताना चाहता हूँ, Adani इज़ ये एक इंडिया की कंपनी है फ्रेंड्स स्पेशली। सो इंडिया की कंपनी जब भी बाहर निवेश करती है, बाहर जाके बिजनेस करती है तो वहाँ नाम आता है इंडिया का स्पेशली। तो इंडिया के लिए हम और Adani के ग्रो के लिए प्लस जितने भी शेयर होल्डर्स हैं उनको एट इसका अभी शेयर प्राइस चल रहा है। सो फिलहाल इस समय इसका जो भी लोअर प्राइस है, बहुत लोग कह रहे हैं कि Adani Ports में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, बिंदु लगाते हैं। सो आगे आने वाले समय में 2013 में इतना एक्सपोर्ट हो सकता है, तो आप सोच सकते हैं कि 2015 तक कितना एक्सपोर्ट हो सकता है। सो फिलहाल इस समय निवेश करने के लिए आपको एक वजह की ज़रूरत थी, मतलब एक, मतलब एक न्यूज़ की ज़रूरत थी, तो वो कि this is the best news हम कह सकते हैं। दो हाइपोपोर्ट हमारा पता चलेगा कि वहाँ से हमारा एक बेस्ट एक रिलेशनशिप बन सकता है। सो Adani PORT में आप निवेश करेंगे तो शायद आपको बहुत प्रॉफिट दे सकता है Adani PORT. सो इसका पी रेशियो भी फ्रेंड्स कुछ अच्छा पी रेशियो हमें देखने को मिलेगा। 19 is a P ratio. बहुत लोग कह रहे हैं कि Adani enterprise is this is a very P ratio इसका बहुत बड़ा है, 144 इज़ इसका थोड़ा थोड़ा ज़्यादा है। सो फिलहाल इसका जो पी पी रेशियो है काफ़ी सेट है। फिलहाल मेरा बताने का पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि इस समय आपको निवेश करना है तो Adani PORT में सिर्फ आपका 20% अमाउंट ही इसमें निवेश कीजिए। मतलब आपके पास एक लाख रुपए टोटली अमाउंट है, सो उसमें से आप 20% ही निवेश कीजिए। मतलब आप सिर्फ 20,000 ही इसमें निवेश कीजिए। जब भी इसका मार्केट का।